जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज टोक्यो ओलंपिक 2020 जो कि 23 जुलाई 2021 से प्रारंभ होकर 8 अगस्त 2021 तक चला, तो ओलंपिक से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं सभी प्रश्नों को इंक्लूड किया गया है इस वीडियो में। तो आप लोग वीडियो पूरा देखेंगे तो कोई भी एग्जाम आप लोग देंगे तो आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो चलिए चलते हैं प्रश्न की तरफ। तो पहला प्रश्न है, भारत ने ओलंपिक में पहला गोल्ड पदक कब जीता था? बात की जा रही है पहला गोल्ड पदक कब जीता था, तो यह जीता था उन्नीस सौ अट्ठाईस में एम्स्टर्डम ओलंपिक हॉकी में। आगे चलते हैं, टोक्यो ओलंपिक में क्वालिफाई करके इतिहास रचकर कौन भारत की पहली महिला फेंसर बनी? उनका नाम क्या है? उनका नाम था सीए भवानी देवी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। टोक्यो ओलंपिक में सबसे कम उम्र की खिलाड़ी कौन है? तो वह है हैंड जाजा, सीरिया के रहने वाली। यह 12 वर्ष की टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। टोक्यो ओलंपिक में सबसे ज़्यादा खिलाड़ी किस राज्य के हैं? तो भारत के कुल 127 खिलाड़ी शामिल हुए थे टोक्यो ओलंपिक में, जिसमें से सबसे ज़्यादा खिलाड़ी हरियाणा के 31 खिलाड़ी और फिर पंजाब के 19 खिलाड़ी और तमिलनाडु के 11 खिलाड़ी सम्मिलित हुए हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ओलंपिक शब्द ओलपमस से आया है, जो नाम है ओलपमस किससे रिलेटेड है यह? यह है पर्वत का। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ओलंपिक खेलों में महिलाओं की भागीदारी सर्वप्रथम कब आरंभ हुई थी? तो यह हुई थी उन्नीस सौ में। कहाँ, किस ओलंपिक में? पेरिस ओलंपिक से। सन उन्नीस सौ में पेरिस ओलंपिक से महिलाओं की भी भागीदारी ओलंपिक खेलों में शुरू हो गया था। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का की आधिकारिक भाषा कौन सी है? वह है अंग्रेजी और फ्रेंच। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की आधारिक आधिकारिक भाषा अंग्रेजी और फ्रेंच है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ओलंपिक खेल को कौन सी संस्था रेगुलेट करती है? तो वह करती है आईओसी यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में किस वर्ष ओलंपिक खेलों में अपनी टीम भेजी थी? तो भेजी थी सन 1920 में। चलिए अगला प्रश्न है, ओलंपिक खेल का आयोजन प्रत्येक कितने वर्ष के अंतराल पर होता है? तो यह होता है चार वर्ष। हर चार वर्ष के बाद ओलंपिक खेल का आयोजन किया जाता है। अगला प्रश्न है, ओलंपिक खेल की शुरुआत कब हुई? तो यह हुई 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे से ओलंपिक खेल की शुरुआत हुई। पहला ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ हुआ था? तो यह हुआ था एथेंस, ग्रीस में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, टोक्यो जापान यानी ओलंपिक 2021 उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन होंगे? तो होंगी मैरी कॉम। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। 2020 में होने वाले ग्रीष्मकालीन ओलंपिक यानी 2021 का शुभारंभ कहाँ हुआ? वह हुआ जापान के टोक्यो में। अगला प्रश्न है, जितने भी प्रश्न बन सकते हैं ओलंपिक से संबंधित सभी प्रश्नों को सम्मिलित किया गया है। आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा तो आप लोगों का एक भी प्रश्न नहीं, नहीं छूटेगा, इसकी गारंटी है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। 2004 में ओलंपिक किस देश में आयोजित किया गया था? वह किया गया था ग्रीस में। और अगला प्रश्न है, 2012 में ओलंपिक किस शहर में आयोजित हुआ या किया गया था? वह हुआ था लंदन में। अगला प्रश्न है, पहली बार ओलंपिक 800 मीटर फ्री स्टाइल तैराकी फाइनल में किसने स्वर्ण पदक जीता है? पहली बार बात की जा रही है। तो यह रॉबर्ट फिंके कहाँ के रहने वाले? यूएसए के रहने वाले। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ओलंपिक रिकॉर्ड को तोड़कर टोक्यो ओलंपिक 2020-21 में निशानेबाजी में भी महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो वह जीती यांग कियान ने। कहाँ के रहने वाली? चीन के रहने वाली हैं ये। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। टोक्यो ओलंपिक में निशानेबाजी में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में ओलंपिक रिकॉर्ड तोड़कर गोल्ड मेडल किसने जीता? तो यह जीते विल सैनर। कहाँ के रहने वाले हैं ये? ये हैं यूएसए के रहने वाले। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक में बैडमिंटन के पुरुष एकल में भारत का प्रतिनिधित्व कौन किया है? तो किए हैं बी साई प्रणीत ने। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, दो भारतीय एथलीट कौन हैं जो टोक्यो ओलंपिक में भारत का सॉरी भारत के ध्वजवाहक होंगे? वह कौन कौन है? वह है मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। ये दोनों क्या हैं? ये दोनों एथलीट हैं। चलिए अगला प्रश्न है, किस ओलंपिक खेल में पहली बार ओलंपिक शपथ ली गई थी? यह ली गई थी एंटवर्पी ओलंपिक खेल में, किस सन में? 1920 में। चलिए चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, पहली महिला ओलंपिक चैंपियन कौन बनी थी? वह बनी थी शार्लोट कुमार। शार्लोट कुमार पहली महिला ओलंपिक चैंपियन बनी थी। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर क्या है? वह है मिराई तोवा। यह टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर है। टोक्यो ओलंपिक में कितने स्पर्धा स्पर्धाओं को पदक दिए जाने हैं? तो वह दिए जाने हैं तीन सौ उनतालीस स्पर्धाओं को। कितने खेलों में? तैंतीस खेलों में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ओलंपिक चिन्ह पर पांच छल्ले किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? तो वह करते हैं पांच महाद्वीप के। तो जो वीडियो देख रहे हो आप लोग, वो लोग शेयर जरूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब ना किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं सबसे पहले आपके इनबॉक्स में पहुंचे। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ओलंपिक चिन्ह की पांच अंगूठियां पांच अलग अलग रंगों में हैं, वह कौन कौन रंग के हैं? तो वह हैं लाल, हरा, पीला, नीला और काला। ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन आ सकते हैं। चार दे दिया जाएगा और एक पूछा जाएगा, इसलिए आप लोग सभी को याद कर लीजिए। लाल, हरा, पीला, नीला और काला, ये पांच अंगूठियां पांच अलग अलग रंग के हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है पियरे डी कोबर्टिन को आधुनिक खेलों का जनक कहा जाता है इन्हें। चलिए अगला प्रश्न है, ओलंपिक पदक जीतने वाली पहले भारतीय महिला कौन थी? वह थी कर्णम मल्लेश्वरी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पहला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक किस वर्ष आयोजित किया गया था? वह किया गया था अठारह सौ छियानवे में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पहला शीतकालीन ओलंपिक किस वर्ष आयोजित किया गया था? वह किया गया था उन्नीस सौ चौबीस में। ग्रीष्मकालीन की बात करें तो अठारह सौ छियानवे में और शीतकालीन की बात करें तो उन्नीस सौ चौबीस में। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। टोक्यो ओलंपिक का उद्घाटन और समापन समारोह किस स्टेडियम में आयोजित किया गया? यहाँ किस होगा, सर नहीं लिख पाया है, लिख, लिखा गया है। किस स्टेडियम में आयोजित किया गया? वह न्यू नेशनल स्टेडियम में आयोजित किया गया। चलिए चलते अगले प्रश्न की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का अध्यक्ष कौन है? वह है थॉमस बॉक।
यह, यह एक क्या है? यह एक जर्मन है, यानी जर्मनी के रहने वाले। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष वर्तमान समय में थॉमस बॉक हैं। इम्पोर्टेंट है यह, एग्जाम में आ सकता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ की जाएगी? यह की जाएगी फ्रांस की राजधानी पेरिस में आयोजित किया जाएगा। अब बात करें 2022 शीतकालीन ओलंपिक, यह की जाएगी चीन की राजधानी बीजिंग में। और इससे पहले बीजिंग 2008 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन कर चुका है। और इस प्रकार बीजिंग विश्व का पहला एकमात्र नगर है जो ओलंपिक खेलों को दोनों रूपांतरों यानी ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन की मेजबानी कर चुका है। और शीतकालीन खेलों की मेजबानी करने वाला बीजिंग अब तक का सबसे बड़ा नगर भी होगा। इन खेलों का आयोजन 4 फरवरी से 20 फरवरी 2022 के बीच में किया जाएगा। इम्पोर्टेंट है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अब आ गया टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिए मेडल हासिल करने वाले जाबाज, यानी अब भारत में कितने लोग मेडल पाए, कौन कौन से मेडल प्राप्त किए, देख लेते हैं। इम्पोर्टेंट है, इसको आप लोग जरूर याद करिए, हो सके तो लिख भी लीजिए कॉपी में। चलिए देखते हैं। पहला तो आ गए नीरज चोपड़ा, जेवलिन थ्रो, कौन सा पदक? गोल्ड मेडल। चलिए दूसरा नंबर मीराबाई चानू, मेडल किसमें लाई? वेट लिफ्टिंग, कौन सा मेडल? सिल्वर मेडल। चलिए अगला पीवी सिंधु, बैडमिंटन से कौन सा मेडल? ब्रॉन्ज मेडल। अगला लवलीना बोरगोहेन, बॉक्सिंग से संबंधित कौन सा मेडल? ब्रॉन्ज। इन्होंने मेडल तो एक है, एक ही होता है और उसे गोल्ड कहते हैं। लवलीना बोरगोहेन ने कहा, कब कहा? बॉक्सिंग के सेमीफाइनल में पहुंचने पर। चलिए चलते हैं आगे। रवि दहिया, रेसलिंग से संबंधित कौन सा पदक? सिल्वर पदक। चलिए आगे। भारतीय पुरुष हॉकी टीम कौन सा पदक लाई? वो लाई ब्रॉन्ज मेडल। चलिए आगे देखते हैं।
बजरंग पुनिया रेसलर से संबंधित कौन सा मेडल? ब्रॉन्ज मेडल। तो ये हुए टोक्यो से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आप लोग वीडियो एक से दो बार जरूर देखिएगा, एक से दो बार देखेंगे आप लोग तो आप लोगों को दोबारा कहीं से देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप लोगों का सभी प्रश्न तैयार हो जाएगा। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिए और जो लोग सब्सक्राइब किए हैं उनसे भी निवेदन है वो ज़रूर शेयर करें और लोगों के पास पहुंचाएं। तो चलिए पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। आज मैंने करंट अफेयर्स नहीं लाया इसीलिए क्योंकि टोक्यो ओलंपिक पे मुझे वीडियो बनाना था। तो कल फिर मिलते हैं करंट अफेयर में नए वीडियो में नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।